बढ़िया जी।
बढ़िया अंकल जी, ये कौन सा पार्क है आपका?
जी। ये है बादलपुर अंबेडकर पार्क।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे क्या फैमिली भी आ जाती है डोलने के लिए यहाँ पे?
फैमिली आती है सुबह शाम खूब घूमते हैं आराम से घूमते हैं।
अच्छा अच्छा क्या टाइमिंग रहती है यहाँ पर आने के?
यहाँ है ये नौ बजे से और सात बजे तक।
सात बजे तक।
जी।
तो काफ़ी बड़ा पार्क हो गया तो आपका।
जी।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ नई प्रॉपर्टी जो कि बेस्ट लोकेशन है आपकी। लोकेशन की बात करें तो गाजियाबाद लाल कुएँ से अप्रोक्स तीन किलोमीटर आगे है। ऑन रोड से 200 मीटर की दूरी पे आपको प्रोजेक्ट मिल जाता है। दिल्ली से इसकी डिस्टेंस की बात करें तो 24 किलोमीटर डिस्टेंस होने जा रही है इसकी। नियरेस्ट मेट्रो की बात करें तो मेट्रो की डिस्टेंस की बात करें तो 8 किलोमीटर की दूरी पे आपको मेट्रो मिल जाती है यहाँ पर। ऑटो वगैरह की कन्वेंस की बात करें तो ऑटो वगैरह भी आपको सोसाइटी से बाहर ही आपको ऑटो वगैरह मिल जाते हैं। हॉस्पिटल की बात करें तो मोहन स्वरूप हॉस्पिटल आपको पड़ेगी, आनंद हॉस्पिटल आपको पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, कनेक्टिविटी भी बहुत अच्छी है इसकी और गेटेड सोसाइटी आपको मिलने जा रही है। प्रोजेक्ट आपका काफी सुंदर और अच्छा बना हुआ है। ये मान के चलो मकान जो बनाए हुए हैं काफी कर चुके हैं। इनका फर्स्ट फेज है जो इसका एक्सटेंशन जो बना रहे हैं तो उसके प्रोजेक्ट को भी आपको दिखाऊंगा, वहाँ पे इन्वेंट्री भी मिल जाएंगी आपको। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहना दोस्तों, मैं आपको टूर कराऊंगा यहाँ पे 115 गज। हेलो दोस्तों, आज हम इस प्रोजेक्ट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। आपकी रिक्वायरमेंट आ रही थी कि हमें इस प्रोजेक्ट के बारे में बताइए और क्या इसमें साइजेस रहने वाले हैं, बने रहना। हेलो सर, कैसे हो?
फर्स्ट क्लास बढ़िया बढ़िया।
बढ़िया सर। तो सर ये आपका प्रोजेक्ट है, काफ़ी कस्टमर की रिक्वायरमेंट आ रही थी कि हमें इस प्रोजेक्ट की वीडियो डाले, इसकी इन्फॉर्मेशन मांग रहे थे। तो इसमें क्या साइज है आपकी?
इसमें 115 स्क्वायर यार्ड में है और 80 स्क्वायर यार्ड में दोनों Duplex है।
ठीक है ठीक है ठीक है। तो Duplex आप बना के दे रहे हो, गेटेड आपकी सोसाइटी है ना,
जी बिल्कुल गेटेड है और विद कार पार्किंग है।
विद कार पार्किंग। ठीक है सर, ठीक है। तो सर ये जो आपने गेटेड आरसीसी रोड रखे थे, कितने फीट के हैं आपके?
ये 22 फीट का
22 फीट का रोड है। तो इस पर लोन हो जाएगा आपका?
बिल्कुल हो जाएगा।
लोन हो जाएगा आपका, अस्सी परसेंट लोन हो जाएगा।
80 परसेंट तक लोन हो जाएगा।
ठीक है ठीक है। तो सर ये जो आपने बनाई है सोसाइटी, सोसाइटी तो काफ़ी अच्छी बनी है आपकी, नो डाउट उसमें बहुत ही अच्छी लोगों को पसंद आई है आपकी सोसाइटी।
जी। Thanks for compliment
हाँ तो सर मुझे ये बताइए, इसका एक्सटेंशन आप बना रहे हो ना आप?
बिल्कुल बिल्कुल स्टार्ट हो गया है।
अच्छा अच्छा।
तो उसमें क्या प्राइस रखा रहा है आप? प्राइस और
उसमें जो आपका थर्टी फाइव जो थर्टी फाइव लाख में है वो है अस्सी गज एटी स्क्वायर यार्ड का जो है।
ठीक है ठीक है ठीक है।
और जो आपका एक सौ पंद्रह गज में है वो पड़ेगा फिफ्टी लाख का।
हाँ हाँ। फिफ्टी लाख का।
जी।
ठीक है सर, ठीक है। तो सर कस्टमर आएँगे थोड़ा बहुत नेगोशिएबल तो करना होगा आपको तो।
देखो वो तो आपकी आपकी रिगार्ड पूरी रहेगी जब आएँगे आपके रेफरेंस से आएँगे तो कुछ ना कुछ तो रिगार्ड करेंगे उनकी हम क्यों नहीं करेंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल सर, वही थोड़ा चाहिए ना।
बिल्कुल करेंगे बिल्कुल करेंगे।
ठीक है सर, थैंक यू सर.
दोस्तों मेन एंट्री में आपको एमएस का डोर मिल जाता है। जैसे ही आप एंट्री करते हैं तो आपको एक बार मैं आपको एलिवेशन इसका दिखा देता हूँ, independent House घर का, जो कि काफ़ी प्यारा बना हुआ है। जैसे ही हम अंदर की तरफ एंट्री करते हैं तो आप देख सकते हो काफ़ी फैमिली यहाँ पे ऑलरेडी रह रही है। यहाँ पे आपको काफ़ी स्पेस मिल जाता है कार पार्किंग के लिए, आप बाइक पार्किंग भी कर सकते हो यहाँ पर। मेन एंट्री में आप देख सकते हो यहाँ पर आपको पीओपी का वर्क इन्होंने किया है। यहाँ से आपको जैसे ही आप अंदर की तरफ एंट्री करते हैं तो यहाँ पे एक विंडो मिल जाती है आपको किचन की। ये आपको विंडो है जहाँ से प्रॉपर वेंटिलेशन आपको किचन के लिए मिलेगा। यहाँ से आप अंदर के लिए एंट्री करते हो तो आपको यहाँ पे लिविंग स्पेस मिल जाता है जिसमें आपको फोर सीलिंग का वर्क मिल जाएगा। ये आपको सेमी फिनिशिंग करा के देंगे। इसमें फैमिली ऑलरेडी रह रही है दोस्तों, तो इनका ये बोलना है कि यहाँ पर आपको सेमी फिनिशिंग ये करा के देंगे, मॉडुलर किचन आपको देंगे बस, और आप अपने तरीके से जो भी वर्क आप करा सकते हैं। तो इन फैमिली ने खुद ही अपने पर्सनली इसमें वर्क किया है, देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा जब आप इसमें वर्क कराओगे, अंदर का जो इंटीरियर फुल फिनिशिंग आपको नहीं देंगे, सेमी फिनिशिंग आपको करा के देंगे। जो इसमें चीज़ वर्क जो इसमें हो रहा है, कुछ एडवांस जो है वो फैमिली ने अपनी तरफ से किया है, तो आपको सेमी फिनिशिंग करा के देंगे। एक बार मैं आपको दिखाने के लिए मैंने इसका टूर किया है कि आपको एक आइडिया लगे कि हाँ किस टाइप से इन्होंने 115 गज में independent House का बना के दिया है, तो उसी के पर्पज़ से मैं आपको इसका टूर करा रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो लेआउट जो रहेगा सेम ये रहेगा, और आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कराना चाहते हैं तो आप देख सकते हो, बट एक बार विजिट करो, मैं आप कराऊंगा। नीचे आपको वन रूम मिल जाता है, मॉडलर किचन आपको मिल जाती है। यहाँ पे आपको सॉफ्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी स्पेसिस है। यहाँ पे आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिल जाएगा। सॉफ्ट के बराबर में ही आपको यहाँ पे एक वॉशरूम मिल जाता है जो कि काफ़ी स्पेसिस है, आप देख सकते हो। इसमें भी आपको टाइल्स का वर्क इन्होंने किया है।
इसमें दो एंट्री आपको मिल जाती है। अगर आप लिविंग स्पेस से भी एंट्री करना चाहते हैं तो वहाँ से लिविंग स्पेस से भी एंट्री कर सकते हैं। अब हम चलते हैं सेकंड फ्लोर पर। आप देख सकते हो स्टेयर्स पे आपको एसएस की ग्रिल मिल जाती है। ग्रेनाइट का पत्थर इन्होंने लगा के दिया है। स्टेयर्स पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा वर्क इन्होंने किया है और आप देख सकते हो। अब हम अब सेकंड फ्लोर पे आ चुके हैं और जैसे ही हम यहाँ पे आते हैं तो ये आपका लिविंग स्पेस हो गया। लिविंग स्पेस के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ये आपका हो गया यहाँ पर वॉशरूम। जैसे आप आते हो यहाँ पर आपको राइट साइड में मिलेगा वॉशरूम। तो वॉशरूम भी काफ़ी अच्छा वर्क किया है इन्होंने, टाइल्स का वर्क आप देख सकते हो। वॉशरूम के पास में ही आप जैसे एंट्री करते हो तो आपका ये हो गया। इसमें आप देख सकते हो अलमीरा वर्क इन्होंने किया है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा वर्क इन्होंने करा के दिया है। और इसी में ही आपको सॉफ्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी स्पेसिस सॉफ्ट है, जो कि प्रॉपर वेंटिलेशन आपको मिल जाता है यहाँ पर। अब हम चलते हैं सेकंड फ्लोर के सेकंड रूम में। जैसे हम एंट्री करते हैं सेकंड रूम में तो यहाँ पर आपको लेफ़्ट साइड में मिल जाता है पूजा घर। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको पूजा घर मिल जाता है, काफ़ी स्पेसिस है। तो इन्होंने यहाँ पे कुछ अपना स्टॉक रख रखा है और यहाँ पे आपको मिल जाता है पूजा घर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आप काफ़ी बड़ा मंदिर बना सकते हैं, जो कि काफ़ी स्पेसिस मिल जाता है आपको। पीओपी का वर्क आप देख सकते हो, काफ़ी शानदार इन्होंने किया है। और यहाँ पे आपको मिल जाती है अलमीरा। तो वर्क जो भी किया है इन्होंने, काफ़ी अच्छा वर्क इन्होंने किया है। अब हम चलते हैं बालकनी में। बालकनी में भी आपको काफ़ी स्पेसेस मिल जाता है। स्पेसेस है जो कि आप देख सकते हो। आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पे काफ़ी स्पेस आपको मिल जाता है। यहाँ पे इन्वर्टर आप लगा सकते हैं। बालकनी में भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। अगर आप मॉर्निंग टाइम में टी पी सकते हैं, न्यूज़पेपर भी आप यहाँ पर बैठकर पढ़ सकते हैं, तो आपके लिए काफ़ी स्पेस बालकनी होगी। तो आप अच्छा एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर बैठकर। तो आपके लिए इतना स्पेस तो काफ़ी है जो कि आप अपने फ्री टाइम के लिए यहाँ पर कुछ पल टाइम स्पेंड कर सकते हैं। अब हम चलते हैं टेरिस पे। टेरिस पे भी आप चलने के लिए आप देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको स्टेयर्स पे वर्क ग्रेनाइट का पत्थर का मिल जाता है, जो कि काफ़ी शानदार इन्होंने वर्क किया है। थ्री बी एच में ये आपका independent House घर होने जा रहा है, जो कि मैंने आपको पूरा टूर कराया है। दोस्तों, आप देख सकते हो बेस्ट लोकेशन है आपकी। और भी कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं डायरेक्टली। और आप एक बार विजिट करो, विजिट करने के बाद आप अच्छे से प्लान कर सकते हैं।
एक बार आइए और विजिट करो। अगर आप इस बजट में अपने लिए independent House सर्च कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट लोकेशन होगी और आप चढ़ से घर ले सकते हैं। अस्सी परसेंट आपका लोन हो जाएगा। लोनेबल प्रॉपर्टी है आपकी, फ्री होल्ड आपकी प्रॉपर्टी है, प्राइवेट ही बैंक इस पे लोन करेंगे independent House घर पर दोस्तों।